नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में कवर करेंगे शार्क 11 वर्सेज लोइंस 11 की टीमों के बीच में जो byju's pondicherry t20 का मैच नंबर 25 खेला जाएगा उसके बारे में। तो दोस्तों, इस मैच का वेन्यू रहेगा क्रिकेट एसोसिएशन पोंडिचेरी सिंचैन ग्राउंड के ऊपर यह मुकाबला खेला जाएगा। सुबह नौ बज के तीस मिनट पे ये मुकाबला स्टार्ट होगा। अगर दोस्तों बात की जाए पिच रिपोर्ट की तो ओवरऑल यहाँ का विकेट है वो एक बैलेंस विकेट एक्सेप्ट किया गया है। साथ साथ देखोगे तो इस वेन्यू के ऊपर पेसर गेंदबाजों को काफी अच्छी मदद मिलती है। वहीं लास्ट के कुछ मुकाबलों में देखोगे तो स्पिनर भी यहाँ पर काफी अच्छा करवा के दे रहे हैं। वहीं बात की जाए इस वेन्यू के फर्स्ट इनिंग के ओवर स्कोर की तो 120 व 130 के अराउंड आप अपना ओवर स्कोर है वो एक्सेप्ट करके चल सकते हो। इसी के अंडर आपको ओवर स्कोर अब बनता हुआ नजर आ जाएगा। बाकी इस वेन्यू की जो भी फ्रेश पिच रिपोर्ट रहेगी वो आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ब्लू कलर के लिंक रहेंगे। सिंपली आप वहां पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। और साथ साथ जो भी हमारी फाइनल स्मॉल लीग और मेगा कॉन्टेस्ट जीएल की टीमें रहेंगी वो भी आफ्टर लाइनअप आपको इसी टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो टेलीग्राम चैनल आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, तो जल्दी से जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी शार्क 11 की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो दोस्तों उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना। केवल 50 लाइक का टारगेट रखा है, I hope आप जल्दी कंप्लीट कर दोगे। और यूट्यूब चैनल के ऊपर भी अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देना, ताकि हम जो भी नेक्स्ट वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिल जाए। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी शार्क 11 की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो दोस्तों इस टीम ने इस सीजन 8 मुकाबले के लिए 5 मुकाबले वोन करके आ रही है, 3 मुकाबले है वो लॉस करके आ रही है। और इस टीम की तरफ से देखो तो लास्ट मुकाबले में लोगेश पी है वो ओपन करवाने के लिए, लेकिन ज्यादा कुछ नहीं करवा पाई। बैटिंग में केवल 4 रन आए, 4 ओवर की बॉलिंग डाली, 17 रन खर्च के एक विकेट निकाला। लेकिन उससे पहले भी प्रदर्शन देखो तो लोगेश का इस सीजन इतना अच्छा नहीं रहा है। वहीं इनका बैटिंग ऑर्डर भी कन्फर्म नहीं रहता है, कभी ओपन कराने के लिए आते, कभी नंबर 6 या कभी नंबर 7 पे भी आपको बैटिंग करवाते हुए नजर आ सकते हैं। तो एक रिस्क पिक रही। बाकी अगर ओपन कराने के लिए आते तो आप जीएल वर्क के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके चला। वहीं बात की जाए गोविंद रंजन की तो लगातार ओपन करवाने के लिए आ रहे हैं, लेकिन लास्ट मुकाबले में ज्यादा कुछ नहीं करवा पाए, केवल 7 रन की इनिंग खेली। लेकिन उससे पहले प्रदर्शन देखो तो गोविंद रंजन का इस सीजन काफी लाजवाब रहा है, एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चला। मोहित मिथुन भी लगातार लास्ट के कुछ मुकाबले नंबर 3 पे बैटिंग करवाने के लिए, हालांकि लास्ट मुकाबले में मोहित मिथुन भी बुरी तरह से फ्लॉप रहे, केवल 6 रन की इनिंग खेली। लेकिन सेकंड लास्ट मुकाबले में बैटिंग में 11 रन आए, 2 ओवर की बॉलिंग डाली, 15 रन करके एक विकेट निकाला। और उससे पहले प्रदर्शन देखा तो देखोगे तो मोहित मिथुन का भी इस सीजन काफी लाजवाब रहा है, तो एक इंपॉर्टेंट एवं एक सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस आपके लिए मोहित मिथुन इस मुकाबले में रहेगी, तो जरूर से कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकते हो। अरविंद राज की बात की जाए तो दोस्तों कभी नंबर चार पे बैटिंग कराने के लिए आते हैं, कभी नंबर पांच पे बैटिंग करवाने के लिए आते हैं। इस सीजन देखो तो फॉर्म भी इतनी अच्छी नहीं चली, एक और अच्छी पिक रहेगी, अगर आप चाहो तो अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो, बाकी आप ड्रॉप करने का रिस्क भी काफी आसानी से ले सकते हो। प्रेमराज राजा वैल्यू की बात की जाए तो दोस्तों इस प्लेयर का भी बैटिंग ऑर्डर कंफर्म नहीं रहता है, कभी नंबर सात, कभी नंबर छह, कभी नंबर पांच या कभी नंबर चार पे भी आपको बैटिंग करवा के दे रहे हैं। अभी तक तीन मुकाबले में देखो तो ट्वेंटी प्लस रन करवा के दिए, बाकी पांच मुकाबले में बिल्कुल फ्लॉप रहे, तो एक रिस्की पिक रहेगी, ड्रॉप करने का रिस्क आप काफी आसानी से ले सकते हो। नगर बाबू की बात की जाए फॉर्म है वो बहुत ज्यादा फ्लॉप चली और बैटिंग ऑर्डर भी काफी ज्यादा नीचे रहेगा, तो आप सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। थावीगर की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में काफी लाजवाब छप्पन रन की नाबाद इनिंग के लिए साथ साथ चार ओवर की बॉलिंग डाली, इकतीस रन करके विकेट नहीं मिला। लेकिन दोस्तों बैटिंग और बॉलिंग दोनों आपको करवाते हुए नजर आ जाएंगे। इस सीजन फॉर्म भी देखो तो काफी लाजवाब चली, एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए थावीगर रहेगी, तो जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। अभी इस टीए की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में बैटिंग में बीस रन की नाबाद इनिंग के लिए दो ओवर की बॉलिंग डाली, छब्बीस रन करके विकेट नहीं मिला। लेकिन उससे पहले देखो तो चार मुकाबले में एक विकेट निकाल के दे चुके हैं, तो एक और इस पिक आपके लिए रहेगी, अगर आप चाहो तो अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो, बाकी आप ड्रॉप करने का रिस्क भी काफी आसानी से ले सकते हो। रघु शर्मा की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में चार ओवर की बॉलिंग डाली, सैंतीस रन करके एक विकेट निकाला। उससे पहले देखो तो तीन मुकाबले में विकेट लेस रहे, लेकिन दो मुकाबले में अभी तक तीन तीन विकेट के भी निक-, विकेट निकाल के दे चुके। तो रघु शर्मा जब जब विकेट निकाल के देंगे तो आपको गुच्छों में विकेट निकाल के देंगे, तो एक ट्रंप कार्ड पिक आपके लिए रघु शर्मा रहेगी, तो जीएल वर्क के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके चला। अक्षय जाने की बात की जाए तो लास्ट के दोनों मुकाबले में विकेट लेस रहे, लेकिन अभी तक देखोगे तो एक मुकाबले में तीन विकेट, एक मुकाबले में दो विकेट और एक मुकाबले में एक विकेट निकाल के दिया है। लेकिन आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के दे रहे, तो एक और इस पिक आपके लिए रहेगी। बाकी आप अक्षय जानी को जीएल वर्क के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके चला, एक अच्छे बॉलर कभी भी आपको तीन या चार विकेट है वो निकालते हुए नजर आ जाएंगे। विशाल खोकर की बात की जाए तो दोस्तों लास्ट मुकाबले में ये भी विकेट लेस रहे, लेकिन उससे पहले इनका प्रदर्शन देखो तो इस सीजन काफी लाजवाब रहा है, कंप्लीट आपको चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, तो विशाल खोकर आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी और आपको नंबर छह या नंबर सात पे बैटिंग भी करवा के दे सकती है। तो जीएल वर्क के कॉम्बिनेशन में आप चाहो तो विशाल खोकर को वीसी भी ट्राई करके चल सकते हो। बाकी इस टीम की तरफ से बेंचेज में जो भी अपडेट आएगी वो मिल जाएगी दोस्तों आपको टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक मिल जाएंगे आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो जल्दी से जाके गाइस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। अगर दोस्तों आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो केवल पचास लाइक का टारगेट है, मोटिवेशन के लिए वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना। फाइनल टीम फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम चैनल को भी जरूर से ज्वाइन कर लेना। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी लोइंस इलेवन की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। तो दोस्तों इस टीम ने इस सीजन छह मुकाबले खेले, तीन मुकाबले वोन करके आ रही है, तीन मुकाबले है वो लॉस करके आ रही है। और इस टीम की तरफ से आपको क्रांतिक राजा है वो ओपन करवाते हुए नजर आए। लास्ट मुकाबले में सत्ताईस रन की इनिंग खेल की दी, एक और इस पिक रहेगी, अगर आप चाहो तो अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो, बाकी आपको ओपन करवा के देंगे जीएल वर्क के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके चला।
सही हरिराम की बात की जाए तो दोस्तों इस प्लेयर का बैटिंग ऑर्डर कन्फर्म नहीं रहता है, फॉर्म भी इतनी अच्छी इनकी नहीं चली है, तो एक रिस्क की पिक रहेगी, सीधा सीधा आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। एस परमेश्वरन आपको लगातार नंबर तीन या नंबर चार पे बैटिंग करवा के दे रहे। लास्ट मुकाबले में देखो तो बैटिंग में सात रन आए, तीन ओवर सॉरी गाइस दो ओवर की बॉलिंग डाली, उन्नीस रन करके एक विकेट निकाला। उससे पहले देखो तो प्रदर्शन ठीक ठाक रहा है, एक और पिक आपके लिए एस परमेश्वरन रहेगी, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके स्मॉल ओवर चाहो तो एस परमेश्वरन को इस मुकाबले में आप वीसी भी ट्राई करके चल सकते हो। आकाश पी की बात की जाए तो ऑलमोस्ट ओपन कराने के लिए आते हैं, लेकिन लास्ट मुकाबले में नंबर चार पे बैटिंग करवाने के लिए पंद्रह रन की इनिंग के लिए। सेकंड लास्ट मुकाबले में बैटिंग में बीस रन में दो ओवर की बॉलिंग डाली, सात रन करके एक विकेट निकाला। लेकिन उससे पहले देखो तो बेहतर हुआ छब्बीस रन की लाजवाब इनिंग इस सीजन खेल के दे चुके हैं, तो आकाश पी आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। नितिन आपके लिए एक रिस्की पिक रहेगी, सीधा सीधा आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। कृष्णा पांडे की फॉर्म इस सीजन काफी लाजवाब चली है, एक सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहेगी। लास्ट मुकाबले में बैटिंग में चौवालीस रन आए, तीन ओवर सॉरी चार ओवर की बॉलिंग डाली, सोलह रन करके तीन विकेट निकाले। उससे पहले भी प्रदर्शन काफी लाजवाब रहे, तो सीधा सीधा आप अपनी टीम में कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो। नवीन कार्तिकेय की बात की जाए तो दोस्तों देखो तो इनका बैटिंग ऑर्डर कंफर्म नहीं रहता है और फॉर्म भी इतनी अच्छी इनकी नहीं चली है, एक और पिक आपके लिए रहेगी, अगर आप चाहो तो कवर करके चल सकते हो, बाकी आप ओनली जीएल वर्क के कॉम्बिनेशन में कवर करके चला, स्मॉल ओवर में आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। कश्यप पूर्वीड की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में विकेट लस रहे, लेकिन उससे पहले प्रदर्शन देखो तो दो मुकाबले में दो दो विकेट और दो मुकाबले में एक एक विकेट निकाल के दिए। कंप्लीट आपको चार ओवर की बॉलिंग कश्यप पूर्वी डाल के देंगे, तो सीधा सीधा आप अपनी टीम में कवर करके चला। लव अर्जुन ने लास्ट मुकाबले में इस टीम की तरफ से कम किया, तीन ओवर की बॉलिंग डाली, उन्नीस रन करके दो विकेट निकाल के दिए। एक अच्छे बॉलर है और जब जब बैटिंग का मौका मिलता है तो अच्छी खासी बैटिंग भी करवा के देते हैं, तो एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, जरूर से कवर करके चला। रोशन सुरेश की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में एक विकेट, सेकंड लास्ट मुकाबले में भी एक विकेट और थर्ड लास्ट मुकाबले में एक विकेट। स्टार्टिंग के दो मुकाबले में विकेट लस रहे। रोशन सुरेश आपके लिए एक और अच्छी पिक रहेगी, अगर आप चाहो तो अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो, बाकी आप ड्रॉप करने का रिस्क भी काफी आसानी से ले सकते हो। अवनीश बद्रीनाथ की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में तीन पॉइंट चार ओवर की बॉलिंग डाली, बत्तीस रन करके दो विकेट निकाले। सेकंड लास्ट मुकाबले में विकेट लस रहे, थर्ड लास्ट मुकाबले में एक विकेट और अपने स्टार्टिंग वाले मुकाबले में दो विकेट। तो एक और ऐसा प्रदर्शन आपको हर मैच में कंटिन्यू करवा के दे रहे, तो अवनीश बद्रीनाथ आपके लिए एक और पिक रहेगी, चाहो तो आप अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो, बाकी आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, तो जीएल वर्क के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके चला। बाकी इस टीम की तरफ से बेंचेज में जो भी अपडेट आएगी वो मिल जाएगी आपको टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक मिल जाएंगे आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो जल्दी से जाके गाइस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। ये तो हो गया दोस्तों दोनों टीमों का स्टेट वाइज एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस और क्या रहेगी आज की हमारी ड्रीम इलेवन की डेमो टीम गाइज। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन में नवीन कार्तिन के आपको नंबर छह या नंबर सात पे बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे। इस सीजन फॉर्म देखो तो बहुत ज्यादा फ्लॉप चली, एक रिस्की पिक रहेगी, सीधा सीधा आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। अरविंद राज आपको नंबर चार या नंबर पांच पे बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे। हर मुकाबले में आपको एक और सब प्रदर्शन कंटिन्यू करवा के दे रहे हैं, तो जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चला। नागर बाबू आपके लिए एक रिस्की पिक रहेगी, बैटिंग ऑर्डर इनका भी काफी ज्यादा नीचे रहेगा, तो सीधा सीधा आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो।
बैटिंग ऑर्डर में बात की जाए तो गोविंद रंजन आपको लगातार ओपन करवा के दे रहे हैं, लेकिन लास्ट के दो मुकाबलों में देखो तो फॉर्म इतनी अच्छी नहीं चली। लास्ट मुकाबले में सात रन आए, सेकंड लास्ट मुकाबले में बैटिंग में ग्यारह रन आए, लेकिन सेकंड लास्ट मुकाबले में दो ओवर की बॉलिंग डालते हुए एक विकेट निकाल के दिया। तो गोविंद रंजन आपको बैट और बॉल दोनों करवाते हुए नजर आ जाएंगे। एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके चला। प्रेमराज की बात की जाए तो दोस्तों ये आपको नंबर चार या नंबर पांच पे बैटिंग करवा के देंगे, लेकिन इस सीजन देखो तो फॉर्म इतनी अच्छी नहीं चल रही है लास्ट के तीन मुकाबले में। बाकी आप यहाँ पे प्रेमराज को जीएल वर्क के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके चला। स्मॉल लीग में आपके लिए रिस्की पिक रहने वाली है। मोहित मिथुन आपको लगातार नंबर तीन पे बैटिंग करवा के दे रहे हैं। फॉर्म देखो तो लास्ट मुकाबले में ज्यादा कुछ नहीं करवा पाए, केवल चार रन आए, लेकिन उससे पहले प्रदर्शन इनका भी काफी लाजवाब रहा है। एक सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस मोहित मिथुन इस मुकाबले में रहेगी, तो जरूर से कवर करके चला। पी आकाश लास्ट मुकाबले में नंबर चार पे बैटिंग कराने के लिए, लेकिन मोस्टली मुकाबले में देखो तो आपको ओपन करवाते हुए नजर आ जाएंगे। एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चला। वहीं बात की जाए लोगेश की, तो लास्ट मुकाबले में ओपन कराने के लिए लेकिन ज्यादा कुछ नहीं करवा पाए, केवल चार बनाए, लेकिन चार ओवर की बॉल डालते हुए एक विकेट निकाल के दिया। तो लोगेश आपको बैट और बॉल दोनों करवा के दे सकते हैं, तो जीएल वर्क के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके चला। स्मॉल लीग में आप काफी आसानी से ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। एस परमेश्वरन आपको नंबर तीन या नंबर चार पे बैटिंग करवा के देंगे, प्लस आपको बॉलिंग डाल के देंगे। इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके स्मॉल ओवर में भी वीसी ट्राई करके चल सकते हो। वहीं बात की जाए चरणजीवी की, तो दोस्तों चरणजीवी लास्ट मुकाबले में नहीं खेले थे, लेकिन इस मुकाबले में आपको डेफिनेटली खेलते हुए नजर आ जाएंगे और आपको ओपन करवा के देंगे, प्लस आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे। तो एक सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस आपके लिए रहेगी, जरूर से कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो। एस हरिराम की बात की जाए तो दोस्तों लास्ट मुकाबले में ओपन कराने के लिए, लेकिन फॉर्म इनकी इतनी अच्छी नहीं चली, एक रिस्की पिक रही, ड्रॉप करने का रिस्क काफी आसानी से ले सकते हो। वहीं बात की जाए कृष्णा पांडे, आप भी आपके लिए एक सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहेगी, बैटिंग के साथ साथ आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, तो जरूर से कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चला। लव अर्जुन ने लास्ट मुकाबले में कम बैक किया, चार ओवर की बॉलिंग डाली, दो विकेट निकाल के दिए। बॉलिंग काफी लाजवाब डालते हैं और जब जब बैटिंग का मौका मिलता है तो अच्छी बैटिंग भी करवा के देते, तो एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके चला। अक्षय जानी आपके लिए एक और अच्छी पिक रहेगी, अगर आप चाहो तो अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो, बाकी आप अक्षय जानी को ड्रॉप करने का रिस्क भी काफी आसानी से ले सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में बात की जाए कसप्या पुरवीड़ आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, फॉर्म भी काफी लाजवाब चली, एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके चला। सीजर एच आर लास्ट मुकाबले में नहीं खेले थे, लेकिन इस मुकाबले में आपको डेफिनेटली खेलते हुए नजर आ जाएंगे, कंप्लीट आपको चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, तो सीधा सीधा आप अपनी टीम में कवर करके जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चला, आपके लिए ट्रंप कार्ड पिक इस मुकाबले में रहेगी। वहीं बात की जाए रोशन सुरेश हो गया और अवनीश बद्रीनाथ, दोनों आपके लिए रिस्की पिक रहेगी, बाकी आपको दोनों प्लेयर है वो तीन या चार ओवर की कंफर्म सी बॉलिंग डाल के देंगे, तो जीएल वर्क के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके चला। स्मॉल में आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। जीत हाविगर की भी फॉर्म काफी लाजवाब चली, हर मुकाबले में आपको विकेट निकाल निकाल के दे, लास्ट मुकाबले में तो बैटिंग में भी छप्पन की नाबाद इनिंग खेल के दी, एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके चला।
रघु शर्मा ने लास्ट मुकाबले में एक विकेट निकाला, लेकिन उससे पहले देखोगे तो चार मुकाबलों में विकेट लेस रहे, लेकिन दो मुकाबलों में तीन तीन विकेट भी निकाल के दिए। तो कभी कभी विकेट निकाल के देते तो गुच्छों में विकेट निकाल के देते हैं। तो आप चाहो तो थाविकर की जगह पर अपनी टीम में रघु शर्मा को भी कवर करके चल सकते हो, लेकिन फिलहाल के लिए थाविकर को मैं अपनी टीम में कवर करके चलाऊं। अभी से आपके लिए एक रिस्की पिक रहेगी, चाहो तो आप जीएल वर्ग के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके चल सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक Telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से जाके Telegram channel को ज्वाइन कर लेना। Telegram channel के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। जो फाइनल टीम रहेगी, जो फाइनल अपडेट रहेगी वो आपको Telegram channel पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो इंपॉर्टेंट रहेगा टेलीग्राम आपके लिए, जल्दी से जाके ज्वाइन कर लेना। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो फिलहाल के लिए दोस्तों देखो तो कृष्णा पांडे को कैप्टन वाइस कैप्टन है वो चरणजीवी को ट्राई करके चलाऊं। ये दोनों आपके लिए सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहेगी। बाकी दोस्तों देखो तो एस परमेश्वरन हो गया, इस प्लेयर को भी आप जरूर से समोली और रोनाल्डो के दोनों कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो। गोविंद रंजन हो गया, साथ साथ मोहित मिथन हो गया, ये भी दोनों प्लेयर आपके लिए सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहेगी। फॉर्म इनकी भी काफी लाजवाब चली, एक इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली, जरूर से कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चला। टीम प्रीव्यू की बात की जाए तो दोस्तों देखो तो ये हमारी फाइनल टीम नहीं है, ओनली एक डेमो टीम है। जो फाइनल टीम होगी वो हाफ टॉस व लाइनअप के आने के बाद आपको Telegram channel पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो फाइनल टीम के लिए Telegram channel से जरूर से जुड़ जाना। अगर दोस्तों आपको हमारा स्टेट एनालिसिस अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर से कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद जय भारत।